Good morning students. Good morning class 7. Today we are going to start new chapter, chapter number 8, Atmospheric Pressure, Wind, Storm and Cyclone. I hope आप लोगों ने अपना प्रीवियस चैप्टर अच्छे से कंप्लीट कर लिया होगा। अब हम ये वाला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं एंड प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा। आई होप आप लोग को ये समझ में आ जाए, नहीं तो क्वेरी सेक्शन में प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म कर दीजिएगा। Atmospheric Pressure, देखिए जब हम एरिया एयर के प्रेशर को मेज़र करते हैं किससे, वेट ऑफ एयर से। देखिए Atmospheric Pressure है या फिर एयर प्रेशर है, ये एक क्या है, मेज़र है किसका, जो फोर्स क्रिएट किया जाता है किसके द्वारा, जो वेट ऑफ एयर है जब हम उसे प्रेस डाउन करते हैं हर एक स्क्वायर सेंटीमीटर पे अर्थ सरफेस की ओर। जो हमारे साइंटिस्ट हैं वो एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं इसके लिए, उससे बोलते हैं एयर प्रेशर, और वो इंस्ट्रूमेंट होता है बैरोमीटर, जो इन्वेंट हुआ था 1643 में। एक इटालियन साइंटिस्ट थे हमारे जिनका नाम था इवेंगलाइस्टा टेरिकली। जो यूनिट है Atmospheric Pressure का उसे बोलते हैं बी ए आर, बैरोमीटर, जो बैरोमीटर आपने ऊपर पढ़ा है बी ए आर। और जो इसका स्टैंडर्ड Atmospheric Pressure होता है उसे हम लेते हैं 760 मिलीमीटर, और मिलीमीटर की फुल फॉर्म क्या होती है, मरकरी कोलम। क्लियर। देखिए हाई एयर प्रेशर, जब एयर प्रेशर रिलेटिवली बहुत ज़्यादा हाई हो जाए, जब एयर का जो मास है ज़्यादा हो जाए और वो इकट्ठे एक अपर एटमॉस्फेयर बना दें तो उसे बोलते हैं, ये जो एयर माउस होते हैं ना, विंड से एयर बिलो मतलब नीचे की ओर आने लगते हैं। इन्हें हम जब बचाते हैं किससे, वार्म होने से, गर्म होने से, मॉइस्ट एयर से, और या फिर जो अपर एटमॉस्फेयर है, तो क्या होता है, एज अ रिजल्ट क्लाउड नहीं बन पाते हैं। High pressure means fair weather, fair weather मिलेगा आपको, क्लाउड्स नहीं दिखेंगे, और वो बहुत ही एक्सेप्शनल केस होता है, एक्सेप्शनल जो आपको बहुत ही रेयर दिखे, डेली डेली ना दिखे। क्लियर। आगे चलिए, low air pressure, sorry low air pressure, जब एयर प्रेशर बहुत ही ज़्यादा रिलेटिवली लो हो जाए, लार्ज मासेस ऑफ एयर जो हैं वो ऊपर की ओर ट्रांसफ़र हो जाएं, तो जो प्रेशर होता है वो रिड्यूस हो जाता है। As a result warm air, गर्म हवा बढ़ जाती है, वार्म एयर मॉइस्ट हो जाती है, क्लाउड जो है अपर एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं, उसकी वजह से क्या होती है, रेन होती है, स्नो होती है, और दूसरा बैड वेदर सामने, ऐसा वेदर जो हम नहीं चाहते हैं वो सामने निकल के आता है। लेकिन ये भी एक एक्सेप्शन है, जो एयर का जो प्रेशर एग्जर्ट करती है, जो अर्थ है, उसका जो Atmospheric Pressure जो हमारे सरफेस पे रहता है। Clear. Next topic is wind. जब एयर हीट हो जाती है और उसकी डेंसिटी इंक्रीज हो जाती है तो वार्म एयर क्या हो जाती है, गर्म हवा बढ़ जाएगी और एक एरिया प्रोड्यूस करेगी किसका, लो प्रेशर का एक एरिया प्रोड्यूस करेगी। कूलर डेंस एयर जो हमारा हाई प्रेशर का जो जो एक एरिया प्रोड्यूस करेगा हाई प्रेशर का और मूव करेगा अंडरनीथ, मतलब जो वार्म एयर है उसकी तरफ, तो एयर जो एयर है हमारी मूव हो जाएगी हाई प्रेशर से लो प्रेशर एरिया में और तब वहाँ पे विंड फॉर्म होंगी। याद रखिए विंड ही होती हैं जो डिफरेंस लेके आते हैं एयर प्रेशर में, क्योंकि अनइक्वल जो हीट होती है एयर की एक प्लेस से दूसरे प्लेस में। उसके बाद आगे है सी ब्रिज और लैंड ब्रिज। डे टाइम पे क्या होता है, जो एयर लैंड एरिया के ऊपर होती है अक्सर वो वार्म होती है उस एयर के जो लेक और सी के पास जो एयर होती है। तो एयर वार्म होएगी क्योंकि जो लैंड होती है वो काफ़ी ज़्यादा जल्दी से हीट अप होने लगती है, गर्मी निकलने लगती है वाटर से ज़्यादा। तो जो एयर है वो लैंड के पास राइज हो जाती है, बढ़ जाती है, और जो कूलर एयर है, जो ठंडी हवा है, वो सी के पास मूव हो जाती है। तो जो फ्लो ऑफ एयर होता है वो सी लेवल से लैंड एरिया के पास चला जाता है, जिसे हम सी ब्रिज बोलते हैं। आगे है लैंड ब्रिज। नाइट के टाइम पे जो लैंड है, जो धरती है, वो कूल ऑफ हो जाती है, फास्टर हो जाती है वाटर के कंपैरिजन पे। जो एयर है वो सी के ऊपर आ जाती है, वार्म हो जाती है, लैंड के ऊपर चली जाती है। तो जो वार्म एयर है उससे सी में जो राइजेज आते हैं, उससे क्या होता है, जो फ्लो ऑफ एयर है वो लैंड से सी की ओर चला जाता है, जिसे हम बोलते हैं लैंड ब्रिज। क्लियर। आगे है मानसून। समर के टाइम पे जो लैंड है वो काफ़ी ज़्यादा हीट हो जाती है, Atmospheric Pressure जो होता है हमारा वो डिक्रीज़ हो जाता है। कोल्ड एयर इंडियन ओशन से रश करती है लैंड की तरफ। तो जो एयर होती है जिसके अंदर लोड्स ऑफ मॉइस्चर होता है, हैवी मॉइस्चर के कारण एक मानसून का मौसम क्रिएट होता है जो हीट क्रिएट करता है, heat heavy rain northern India की तरफ। क्लियर। आगे है हमारा स्टॉर्म्स। ये एक वोयलेंट डिस्टर्बेशन डिस्टर्बेंस है हमारे एटमॉस्फेयर में। बहुत ज़्यादा सडन चेंज आ जाते हैं एयर के प्रेशर में और बहुत ही ज़्यादा रैपिड एयर मूवमेंट्स होने लगती हैं। जो स्ट्रॉम एयर होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा एरिया कवर करती हैं बहुत ही कम एरिया में, मतलब स्मॉल एरिया में वो काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ कर देती हैं। स्ट्रॉम दो काइंड्स के होते हैं, एक थंडर स्टॉर्म और एक cyclone. हम लोग दोनों को ब्रीफ में स्टडी करेंगे। आज हम लोग थंडर स्टॉर्म कर रहे हैं। जस्ट थंडर स्टॉर्म क्या होता है, जब एयर हॉट हो हमारी, ह्यूमिड हो, टेम्परेचर ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग wind प्रोड्यूस करे ऊपर की तरफ, तो ह्यूमिड एयर के अंदर जो वाटर ड्रॉपलेट होती हैं वो डाउनवर्ड नीचे गिरती हैं। फास्ट मूवमेंट होता है वाटर ड्रॉपलेट का और एयर जो है वो बढ़ जाती है।
जो फ्रिक्शन बढ़ता है एयर पार्टिकल और वाटर के गिरने का, उससे एक इलेक्ट्रिकल चार्ज प्रोड्यूस होता है और कुछ क्लाउड्स में पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और कुछ में नेगेटिव चार्ज। और जब अपोजिट चार्ज क्लाउड फ्लैश देते हैं तो उसे हम बोलते हैं लाइटनिंग, बिजली खड़कना आपने सुना होगा। क्लाउड में जो चार्ज होता है वो अर्थ के टुवार्ड भी हो सकता है, कहाँ से? टुवार्ड्स द अर्थ या फिर towards the earth towards the cloud, कहीं पे भी हो सकता है। उसके बाद सडन जो एक्सपेंशन होते हैं एयर के, लाइटनिंग प्रोड्यूस की वजह से बहुत ज़्यादा आपको लाउड साउंड सुनने को मिलेगी, हम बोलते हैं बिजली खड़क रही है या फिर थंडर आपने सुना हो।